नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों को समय से भुगतान नहीं हो पा रही फसलों की राशि। Jharkhand सरकार वादे के अनुरूप किसानों को उनकी फसल का ससमय भुगतान नहीं कर पा रही है। धान अधिप्राप्ति का कार्य पूरा हो चुका है, पर भुगतान में लेट लतीफी का आलम यह है कि सत्रह हजार सात सौ बावन किसानों में से तीन हजार ग्यारह किसानों को उनके उपज के मूल्य के तौर पर पहले ही सप्ताह में दी जाने वाली रकम प्राप्त नहीं हुई है, जबकि दूसरी किस्त से तेरह हजार आठ सौ नब्बे किसान वंचित हैं। बता दें, समय पर भुगतान न होने से किसानों की चिंता बढ़ती जा रही है। इस इलाके में किसानों के पास कोई जमा पूंजी नहीं होती, अपनी फसल को ही बेचकर वे इतनी राशि का इंतजाम करते हैं जिससे आगे घर संसार चल सके और दूसरी फसल के लिए खाद बीज की खरीदारी कर सके। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में गर्जन के साथ बारिश का पूर्वानुमान किया गया है। Jharkhand में अगले 24 घंटे के दौरान तापमान में दो से चार डिग्री तक की गिरावट की संभावना है। वहीं अगले दो से तीन दिनों बाद तापमान में चार डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी की संभावना है। बता दें, राज्य के कुछ स्थानों पर आंशिक बादल के साथ गर्जन और हल्के व मध्य दर्जे की बारिश की संभावना है। सत्ताईस व अट्ठाईस अप्रैल को Jharkhand के देवघर, dumka, धनबाद, पाकुड़, जामताड़ा, साहेबगंज, गिरिडीह में कहीं कहीं गर्जन के साथ बारिश के अलावा ओले गिरने की संभावना है। वहीं 25 और 26 अप्रैल को राज्य के गढ़वा, पलामू, चतरा, Kodarma, गिरिडीह में हीट वेव का असर कायम रहेगा। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर Jharkhand के पंचायतों को मिलेगा नेशनल अवार्ड। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल के अवसर पर Jharkhand की पंचायतों को उत्कृष्ट कार्य के लिए पुरस्कृत किया जाएगा। इसमें बोकारो जिले के पेटरवार के बुड्डू पंचायत, गिरिडीह जिले के बिरनी की कपिलो पंचायत, गिरिडीह जिले के बिरनी की बंगर कला पंचायत को नेशनल अवार्ड दिया जाएगा। दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से भी पंचायतों को पुरस्कृत किया जाएगा। Jharkhand के बच्चों को साइकिल के लिए खाते में डीबीसी के माध्यम से राशि भेजने पर विचार। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की साइकिलिंग टेंडर के खेल में फंस गई है। दो वर्षों से विद्यार्थियों को साइकिल का वितरण नहीं किया गया है। राज्य में कक्षा आठ में पढ़ने वाले एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक छात्रों को साइकिल देने का प्रावधान है। बता दें, वर्ष 2020 में कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण करीब तीन लाख बच्चों को साइकिल खरीदने की राशि उनके खाते में डीबीटी नहीं दी गई। वर्ष 2021 में कक्षा आठ के साथ कक्षा नौ में प्रोन्नति पा चुके करीब छह लाख छात्रों को साइकिल वितरण करने की योजना बनाई गई। साथ ही सरकार ने तय किया कि बच्चों को साइकिल की कीमत डीबीटी के माध्यम से उनके खाते में नहीं दी जाएगी। कल्याण विभाग द्वारा साइकिल का टेंडर निकालकर साइकिल खरीद कर विद्यार्थियों के बीच बांटी जाएगी, लेकिन साइकिल खरीद के लिए टेंडर आज तक फाइनल नहीं हो सका है।
फीफा अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप के इंडिया कैंप के लिए Jharkhand की सात फुटबॉलरों का चयन। Jharkhand के जमशेदपुर में 23 अप्रैल से 31 मई तक फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप के लिए भारतीय टीम का शिविर लगाया जाएगा। इस शिविर के लिए Jharkhand की सात महिला फुटबॉलरों का चयन किया गया है। विभिन्न राज्यों से कुल 33 खिलाड़ियों का चयन किया गया है। कैंप के लिए चुनी गई Jharkhand की महिला फुटबॉलरों को जमशेदपुर में रिपोर्ट करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, राष्ट्रीय कैंप में Jharkhand की गोलकीपर अंजलि मुंडा, डिफेंडर सेलिना कुमारी, सुधा अनीता तिर्की, अष्टम उरांव, पूर्णिमा कुमारी, मिडफील्डर नीतू लिंडा और विंगर अनीता कुमारी का चयन किया गया है। खूंटी में 11 साल की लड़की से छह नाबालिगों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। Jharkhand के खूंटी से बड़ी खबर सामने आई है। बता दें, यहाँ छह नाबालिगों ने एक शादी समारोह में 11 साल की लड़की के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया है। पुलिस के अनुसार घटना 19 अप्रैल को टपकारा थाना क्षेत्र के एक गाँव में हुई थी, लेकिन शनिवार को 10 से 16 साल उम्र के सभी आरोपितों के पकड़े जाने के बाद यह मामला सामने आया है। खूंटी के पुलिस अधीक्षक अमन कुमार ने बताया कि पीड़िता की मां द्वारा बुधवार को दर्ज कराई गई शिकायत के आधार पर यह कार्रवाई की गई है। कोरोना की चौथी लहर से रहे सतर्क। Jharkhand कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत सतर्कता डोज में काफ़ी पीछे है। स्थिति यह है कि 18 से उनसठ वर्ष के नागरिकों को छोड़ भी दे तो यहाँ अभी तक health care workers, front line workers तथा 60 वर्ष से अधिक आयु के बुजुर्गों में 8 प्रतिशत को ही सतर्कता डोज लग सकी है। यह स्थिति तब है जब इन सभी को सरकारी टीका केंद्रों पर मुफ्त वैक्सीन लगाई जा रही है। इसका बड़ा कारण यह भी है कि राज्य में अभी भी बड़ी संख्या में लोगों को दूसरी डोज का टीका नहीं लग सका है। संकट में हेमंत सोरेन की कुर्सी, पंद्रह दिनों में कड़ी कार्रवाई। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जाने अनजाने बड़े संकट में फंस गए हैं। अपने नाम पर खदान लीज लेने यथा ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के मामले में Jharkhand हाईकोर्ट व चुनाव आयोग हेमंत सोरेन पर अगले पंद्रह दिनों में कड़ी कार्रवाई कर सकता है। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने चुनाव आयोग को हेमंत सोरेन के नाम पर खदान लीज लिए जाने की जानकारी दी है। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा माइनिंग लीज लेने की शिकायत राज्यपाल रमेश बैस से की थी। लातेहार में हो रहे पंचायत चुनाव को रद्द करने की मांग। लातेहार जिले में हो रहे त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के विरोध में अखिल भारतीय टाना भगत संघ के तत्वावधान में टाना भगत समाहरणालय पहुँचे, जहाँ जिले के अधिकारियों के साथ बैठक की गई। बैठक में टाना भगत संघ के द्वारा पांचवी अनुसूची का हवाला देते हुए पंचायत चुनाव रद्द करने की बात कही। उन्होंने कहा कि अगर चुनाव रद्द नहीं होगा तो आंदोलन किया जाएगा।
Jharkhand में बिजली संकट गहराया। Jharkhand में भीषण गर्मी के बीच शनिवार को आधुनिक पावर की एक इकाई से उत्पादन प्रभावित होने के कारण बिजली संकट और बढ़ गया है। मांग और आपूर्ति में 550 मेगावाट से अधिक का अंतर बढ़ने के कारण अधिकारियों ने जरूरी बैठक कर फीडरों की आपूर्ति का रोड मैप बनाकर हालात को नियंत्रित करने की कोशिश की। इसके बावजूद शहरों में पाँच घंटे से अधिक और ग्रामीण इलाकों में आठ घंटे तक लोड शेडिंग की मार से उपभोक्ताओं की मुसीबत बढ़ गई है। धन्यवाद।